गुट मुनिंग स्टुटेंट वेलकम पाइक राजमा दर्वित्यमिहाल ओनलाइन क्लास। तोड़े वीडियों स्टार्ट अवर फिप्थ स्टैंडर्ड मैरी गोल्ड इंग्लिश। आवर उनिट इस थ्री वन एंट वीडियों नौव एड़ उन ओन आवर उनिट थ्री माई शेडव इस पूम एक शेडव सब्से पहले शेडव का नाम सुनके आपके दिमाग में क्या रहा है कि शेडव शेडव तो हमारे साथ ऑल्वेज होता है ओल्वेज नहीं होता कब होता है शेडव हमारे साथ जब लाइट होती है लाइट जब हमारे आसपस में होगी तब हमको हमारा शेडव दिखता है जब लाइट नहीं होगी एक दब मंदेरा हो जाता है तो शेडव हमारे साथ नहीं होता ओके आविल स्टार्ट आवर पोएम माई शेडव I have a little shadow that goes in and out with me मेरे पास एक छोटा सा शेडो है हम छोटे यह चोटा होगा हम बड़े तो हमारे शेडो भी बड़ा मेरे पास एक छोटा सा शेडो है पोईट ऐसा भूल रहा है जो मेरे साथ अंदर और बाहर चलता है मेरे साथ साथ ही चलता है में अंदर जाओ तो भी बाहर जाओ तो भी घुमने जाओ तो भी इन अड आउट का मिनिक भाई है अब वो क्या बोल रहा है वो शेडो का यूज क्या है हमेशा मेरे साथ साथ ही चलता है मेरे जैसा एक दम मेरे जैसा है हील से लेके एक दम हैड तक कमप्लेटली मेरे जैसा ही वो शेडो है और हमेशा मेरे साथ साथ ही चलता है और सबसे ज्यादा मैं उसको ही देखता हूँ शेडो को ही देखता हूँ शेडो के लावा मुझे ज्यादा और कोई दीखता नहीं सबसे फणी थिंग क्या है कि वो किस तरह से बड़ा होता है चाइल्ड होते हैं जैसे बच्चे होते हैं चोटे होते हैं उसमें से बड़े होने में टाइम लगता है एक साल होता है तब उसका वन येर कंप्रीट होता है टू येर कंप्रीट होते हैं फ्री येर्स कंप्रीट होते हैं उसके बाद स्कूल आना स्टार्ट करते हैं चलना सीखते हैं बूलना सीखते हैं तो उनका ग्रोथ कैसे होता है दीरे दीरे स्लोली स्लोली होता है पर शेड़ो का तो ग्रोथ ऐसे फटा फट हो जाता है कभी देखो तो एकदम छोटा सा दिखेगा पैर में भी आगे बीचे दिखेगा नी सिर्फ पैर के वाई होगा और कभी देखो तो इतना बड़ा जायन राक्षेश के जैसा फ्लोर से लेगे सिलिंग तक उसका पूरा शेड़ो ही होता है यह तना लॉंग हो जाता है और नुदर देखो तो एकदम छोटा होता है पब्र मीडियम साइज का तो ग्रोथ है जैसे पता ही ना चलिए सबसे फ़नी थिंग कर दो नहीं होता है। पर ही सम्टाइमजी शूट्स अप्टालर लाएं इंडिया रबर बॉल आप इंडिया रबर बॉल किसे उता हिं छीचते हैं तो बड़ा होता है लंबा हुजाता है उस तरह से अमारा शैट बोल जाते हैं तो कभी-कभी इतना बड़ा हो जाता है तो सीलिंग तब पहुंच ज शुर्धा, दीमे-दीमे बडा होता है रिशल मतमकि नीचे देखेंगे हो, तो सर्फ हमारे पैर्ग तक ही होता है, ऐसा की होता है, कि जब सॉनलाइट है, यहां कोई भी लाइट है, हमारे उपर बलब भी होगा, नाइट के टाइम के, तो एकदम उपर होगा जब टॉप पे होगा तो हमारा शेड़ो एकदम छोटा हो जाता है और राइट साइड पे होगा तो हमारा शेड़ो लेफ्ट साइड पे आता है और एकदम स्लेंटिंग में जब वो सनलाइट आती है या तो लाइट आती है फिर शेड़ो एकदम लॉं एंजा में क्या है देखते हैं वन मॉर्निंग वेरी अरली बिफॉर दू सन आई वोज अप आई रोज एंड फाउन दस शाइनिंग ड्यू अन एवरी बटर कप बट माई लेजी लिटल शेडो लाइक इन एरंड स्लिपी है अब एक मॉर्निंग को क्या हुआ सुब सुबसुब में चल्दी उट गया और जाँ और बाहर गया था बार गया था तब क्या हुआ कि मेरा शेडो मेरे साह आया इन्हीं तो पोईट क्या बोल रहा है कि जब मैं एक मॉर्निंग को सुपह में जल्दी उठके और बार वॉक के लिए गया था तब क्या हुआ था प्राइब लिए एक दम शाइनिंग ड्यू अन एवरी बटर गप यानि यह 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 दुट फ्लावर सुपह यह दू खाने लगती है तो इतनी मस्त शाइनिंग हो रही थी बट माइजी लिटल शेडोल लाइक एन एरन स्लीपी है एरन स्लीपी है यानि एक दम गंदा और सोता ही रहता हो Л enterprises इसको गूलते हैं एरन स्ली Tammy head स्लीपी एक यानि इसको नींद आती है तो वो ऐसा नहीं बूल रहे है कि उस टाइम पे शेडो ऊसके साथ नहीं था इस टाइम पर सनाइड़न इसके लिए शेडो क्रियेट इन हो था प्र क्या बहूल रही है कि वह तो एरंड स्लीपी है वो बैड में सोया ही रहा मेरे साथ आया ही नहीं वो सोई रहा था भी और मैं सुबह जल्द जल्दी उठके बाहर वाप के लिए आ गया था अब वो क्या बोलता है जब मेरे साथ सोया हुआ था और जब मैं उठके आया तो वो उठाई नहीं हो वहां पर ही सोया रहा है और उसको एकडम फास्ट एसलिप यानि गहरी नींद थी और मैं उठके चला आया तो एक्चुल में पोईट जो बोल रहा है इस इस थिंकिंग बट रियल क्या है कि जब सनलाइट होती है शेड़ो प्रियेट तभी होता है और जब सनलाइट नहीं होती तो शेड़ो नहीं होगा इंडिया रबबर बॉल्ड मीन्स एब बाउंस बहुत उपर तक जाता है बटर कप येलो फ्लावर अरंट एंड एंड कम्प्लीटली इन आतेंटिव यानि जसे मैं आपको पढा रही हूं और आप ज्यान नहीं देरो इधर उदर मस्ति करें उसको बोलते इन आतेंटिव य our poem completed we will meet again soon in the next lecture bye